गौतम बुद्ध रोज अपने शिश्यों को उपदेश देते थे। गौतम बुद्ध से कहा कि तथागत मैं रोज नियम से आपके प्रवचन सुन रहा हूं लेकिन मुझे कोई लाभ नहीं मिल रहा है। आपकी सारी बातें सच हैं लेकिन मेरे जीवन में इनसे कोई बदलाव नहीं आ रहा है। बुद्ध ने उस व्यक्ती से पूछा कि तुम कहां रहते हो। उसने जवाब दिया कि मैं श्रावस्ती में रहता हूं। बुद्ध ने पूछा ये जगह यहां से कितनी दूर है। उस व्यक्ती ने जगह की दूरी बताई। इसके बाद बुद्ध ने फिर पूछा तुम वहां कैसे जाते हो। व्यक्ती ने बताया कि कभी घोड़े पर कभी बैल गाड़ी पर बैठ कर जाता हूं। बुद्ध ने फिर पूछा कि तुम्हें वहां पहुँचने में कितना समय लगता है। व्यक्ती ने पहुँचने का समय भी बता दिया। इसके बाद बुद्ध ने अन्तिम प्रश्न पूछा कि क्या तुम यहां बैठे-बैठे ही श्रावस्ती पहुँच सकते हो। इस प् तब तक हम अच्छी बातों का पालन नहीं करेंगे, उन पर चलेंगे नहीं, तब तक हम पर प्रवचनों का कोई असर नहीं होगा, सिर्फ अच्छी बातें सुनने से हमारा जीवन नहीं बदलता है, हमें प्रवचन को समझना होगा और उन्हें अपने जीवन में अपनाना व्यक्ति को बुद्ध की बातें समज़ा गई और उस दिन के बाद उसने भी बुद्ध के बताय मार्ग पर चलना शुरू कर दिया बुद्ध के प्रवचनों से व्यक्ति की सोच बदल गई और उसका मन शांत हो गया कथा की सीख इस छोटी सी कथा की सीख यह है कि अगर हम मन शान्त करना चाहते हैं, तो हमें क्रोध, लोब, मोह, अहंकार को तुरंत छोड़ देना चाहिए इन बुराईयों की वजह से हमारा मन अशान्त रहता है, शान्ती नहीं मिलती है लाइक करें अगर ये वीडियो आपको पसंद आया, कमेंट में बताएं आपको वीडियो कैसा लगा और सब्सक्राइब करें ऐसे ही जानकारी के लिए थैंक्स फर वाचिंग